दोस्तों कहा जाता है कि हेल्थ से जुड़ी कई समस्याओं का इलाज अकेले पानी है हेल्दी रहने के लिए डॉक्टर भी भरबूर पानी पीने की सला देती है शरीर में अगर पानी प्रयाप्त मातर में होगा है तो शरीर के सब यंग से चार रूप से काम करेंगे हमारी बड़े बजुरग भी सुभी उठकर पानी पीने की सला देती है और इसका से से कनेक्शन भी गिनाते रहे हैं ऐसे में विश्यशेगी है मानते हैं अगर आप पीने के लिए ठंड़े पानी की जाए गरम या गुर्णगना पानी प्रफर करें तो इसका आपकी शिरीर पर कई गुना ज्यादा परभव पढ़ेगा तो आई जानते हैं गरम पानी पीने के क्या क्या फाइदे हैं और इसका कैसे प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों बदलते मोसम में हल्दी बने रहने के लिए रोज सुबह खाली पेट एक गलास गरम पानी में नेमबू डाल कर पीएं इससे शिरीर की रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ती हैं इसके नियमे सेवन से खासी, सर्दी और जुकामादी दूर रहते हैं अगर आपके गले में इंफेक्शन हो गया है और खराश आ गई है तो गरम पानी का सेवन करने की सलाह डॉक्टर भी आपको देती हैं अगर आप वजन कम करने के लिए जिम में घंटो पसीना बाहर रहे हैं और डाइटिंग कर रहे हैं तो आपको बता दें कि अगर आप अपने डाइट में ठंडे पानी जाए गरम पानी की जोगा देंगे तो आपका वजन तेजी से घट सकता है इसके लिए अपर रुजाना सुबे एक से दो गिलास गुंगना पानी पीएं और उसके बाद ही दिन की शुरुवात करें इसके सेवन से श्रीर के हानिकारिक टॉक्सिंस बाहर निकल जाते हैं और पेट लंबे समय तक भरा हुआ रहता है जिससे बेवज़े भूख नहीं लगती और वजन कम होने लगता है अगर आपको साइनस की प्राणी समस्या है और कई दिनों तक नाग बंद और सिर्धर से आप परशान रहते हैं तो सुबह एक दिलास गरम पानी पीने की आद़ग डालनी चाहिए ऐसा करने से साइनस की लक्षनों में कमी आती है और बहुत अराम मिलता है अगर आप दाद दर्द और मसूरों के दर्द से परशान रहते हैं तो रोजाना सुबह गरम पानी पीने की आद़ग डाल लें इससे आपके दाद लंबे समय तक हेल्दी रहेंगे और स्वेलिंग में अराम मिलेगा गरम पानी पीते समय इस बात का ध्यान हमेशा रखें कि पानी अधिक गरम नहो ऐसा होने पर दादों के इनैमल को नुक्सान पहुंस सकता है और अगर आपको रोजाना कबज की समस्या रहती है या अपच की समस्या रहती है तो आप अपने खाने पीने में कुछ बदलाव करें सबसे पहले तो पीने के लिए गुन्गने पानी को दिन चला में शामिल करें ऐसा आप सिर्फ एक सब्था तक करके देखें दरसल गरम पानी पीने से रक्तवाई का ये चोड़ी हो जाती है और आथों से रक्तवाई बढ़ जाता है जिससे पाचन तंतर बेहतर तरीके से काम करने लगता है गरम पानी के प्रयोग से ऐसीलिटी के समस्या भी नहीं होती गरम पानी पीने से श्रीर का ताप्वाण बढ़ जाता है और श्रीर से पसीना जादा निकलता है पसीने के माध्यम से श्रीर में मौझूद हानी का टॉक्सिंस ये श्रीर से असानी से बाहर आते हैं अगर आप गुनगने पानी में निम्बू या ग्रिन टी डाल कर पीते हैं तो ये श्रीर के अंदर टॉक्सिंस असानी से बाहर निकाल देते हैं। अगर आपके पीट में दर्द है, सिर में दर्द है या श्रीर के किसी मसल्स में दर्द है तो आप गरम पानी का प्रयोक करें। इसे पीने से तो दर्द में आराम मिलता है, मास पेशों की सूजन में भी आराम मिलता है हर महिने होने वाले पेरियर्स में आप दर्द से अगर परशान रहती है तो आप गरम पानी की मदद से इस परशानी को दूर कर सकती है आप गरम पानी को कुछ घंटे में चाई की तरह पीएं इससे पेट के सिकाई होती है और कैंट में अराम मिलता है अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट गरम पानी पीने के आप डाल लें तो इससे कवसे असानी से चुटकारा मिलेगा यह नई मलत्याक की परक्रिया भी असान हो जाती है इसलिए अगर आप सुबह चाई या कौफी की बजाए एक गिलास गरम पानी पीएं तो यह हर मामले आपकी सिहत के लिए फाइदे मन्द होगा तो दोस्तों यह थे सुबह खाली पेट गरम पानी पीने के फाइदे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो यह लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर वे तक आपने हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल सबस्क्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकोन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए हर मिलते एक लिए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक पिलिए नमशकार धन्यवाद